हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने चैनल the real report में। दोस्तों, आपको पता है कि अपने चैनल पे दी जाने वाली सभी जानकारी बिल्कुल संपूर्ण, सटीक और कारगर होती है। तो आज हम बात करेंगे amla juice की, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ कि आपको इस वीडियो में क्या क्या जानकारी मिल जाएंगी। तो आंवला लेने से आपको क्या क्या फ़ायदे होंगे, कितनी मात्रा में आपको लेना चाहिए और लेने का सही तरीका क्या है, और कौन से वक्त कौन से समय पे लेना है और किस तरीके से लेना है, ये सभी संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी, ठीक है। तो शुरू करते हैं कि आंवला आंवला सबसे सबसे बेस्ट माना गया है इस धरती का फल, जो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करता है। आंवला आपके बालों को मजबूत करता है, त्वचा में चमक लाता है, पेट में पनप रहे गंदे बैक्टीरिया वायरस को खत्म करने में सबसे ज़्यादा बड़ा रोल आंवला का होता है। एक आंवले मतलब चार संतरे के बराबर विटामिन सी होता है उसके अंदर। ये कब्ज, अपचन, एसिडिटी, सीने में जलन, पेट में जलन, इन सभी समस्याओं को ये जड़ से खत्म करता है। आंवला में क्या होता है यह जान लेते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि आंवला विटामिन सी से भरपूर है। इसमें zinc, iron, carotene, fibre, vitamin C, vitamin B complex, calcium, antioxidants होते हैं। इसके रोज सेवन से कई सारी बीमारियों से लड़ा जा सकता है। अब देखते हैं कि सौ ग्राम आंवला में आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाएंगी। तो इसके अंदर इसकी कैलोरी है चौवालीस कैलोरी है, कार्बोहाइड्रेट्स दस ग्राम है, प्रोटीन ज़ीरो पॉइंट आठ आठ ग्राम है, fat zero point five eight gram, fibre four point three gram fibre, vitamin C सत्ताईस पॉइंट सात milligram, sodium one milligram, potassium एक सौ अट्ठानवे milligram, calcium पच्चीस milligram, iron zero point three one milligram. आपको सौ ग्राम आंवला के अंदर ये सारी चीज़ें मिल जाती है। और आंवला में और आपको क्या क्या फ़ायदे मिलेंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ। आंवला में प्रोटीन होता है, इसके सेवन से शरीर में प्रोटीन का स्तर अधिक हो जाता है, नाइट्रोजन की मात्रा संतुलित रहती है आपकी बॉडी में। आंवला चर्बी को गलाने में बहुत ही ज़्यादा मददगार है, यानी वज़न कम करने में बहुत अच्छा रोल निभाता है। सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ amla juice लेने से आपका वजन बहुत तेज़ी से घटाया जा सकता है। ये आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है, विषैले पदार्थों को आपकी बॉडी में रुकने नहीं देता। आंवला आपका खून साफ करता है, एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत माना जाता है। त्वचा को चमकदार त्वचा को चमकदार बनाने में योग्य है। amla juice और शहद मिलाकर खाली पेट इसका सेवन करें, त्वचा में निखार आएगा और बहुत अच्छा रिजल्ट पाओगे आप। जिन लोगों को मुहासे की समस्या है, किल मुहासे जिनको चेहरे पे होते हैं, उनके लिए आंवला बहुत ही अच्छा लाभकारी है। ये खून साफ करने में मदद करता है। जैसे ही आपका खून साफ होगा उसी तरह आपका धीरे धीरे किल मुहासे अपने आप ठीक हो जाएंगे। और जिन लोगों को दाग धब्बे हैं चेहरे पे, उसके लिए भी आप रुई से आंवला का जूस चेहरे पर लगाइए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। त्वचा को फ्री रेडिकल्स से बचाता है, एजिंग प्रोसेसिंग को धीमा करता है, आपकी आपके जो फेस है उन पे एक अलग सा निखार लाता है। ये amla juice पेट से जुड़ी सभी समस्याओं को खत्म करता है, जैसे कब्ज हो गया, अपच हो गई, इन सभी में ये राहत देता है। पेट में होने वाली जलन, गैस की परेशानी से छुटकारा दिलाता है, एसिडिटी की समस्याओं को जड़ से दूर करता है। दिन में आप दो बार आंवला का सेवन बिल्कुल कर सकते हैं। आंखों की रोशनी बढ़ाने में आंवला बहुत ज़्यादा मददगार है। आंखों में खुजली और पानी आने की समस्या में भी amla juice ले सकते हैं आप। आंवला को कूट कर पेस्ट रूप में तैयार कर ले और दो चम्मच आंवला का गुदा और दो चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम ले, जुकाम नहीं होगा और अगर है भी तो वो ठीक हो जाएगा। छः सात दिन तक अगर आप खाली पेट एक चम्मच केवल आंवला का जूस पियेंगे तो इससे जो पेट में कीड़े होते हैं, जिसे आपको पता है कभी कभी छोटे बच्चे आपसे शिकायत करते हैं कि पेट में दर्द कर रहा है, वो ज़्यादातर चॉकलेट, गुड़ या ज़्यादातर मीठा खाने से पेट में कीड़े हो जाते हैं। तो उसमें भी आप बच्चों को सिर्फ एक चम्मच दें, एक चम्मच नहीं आधा चम्मच दें, आधा आधा से भी थोड़ा, क्योंकि बच्चे हैं इसीलिए। और एक एडल्ट इंसान छः से सात दिन तक लगातार एक चम्मच सिर्फ amla juice पिएंगे तो उससे आपके पेट के कीड़े साफ हो जाएंगे। डायबिटीज़ की समस्या से जूझ रहे लोग आंवला का सेवन कर सकते हैं। आंवला ब्लड शुगर को नियंत्रित रखने में बहुत कारगर है। पेशाब में जलन हो तो खाली पेट आंवला और शहद मिलाकर पिए, इससे बहुत राहत मिलेगी आपको। खांसी के लिए भी आंवला काफ़ी फायदेमंद है। आंवले का मुरब्बा दूध के साथ ले, खांसी में आराम मिलेगा आपको। सफ़ेद बालों को काला करने में आंवला कारगर है। नारियल के तेल में दो से तीन साबुत आंवला रात में भिगो कर रखें, सुबह में इस तेल से मालिश करें, बाल काले हो जाएंगे और मजबूत भी होंगे। amla juice से कुल्ला करेंगे तो मुंह की जो किल मुहासे होते हैं उसमें भी आपको बहुत राहत मिलेगी। और आपको कितनी मात्रा में और कब लेना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। amla juice आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, बहुत सी ब्रांड पतंजलि और बाकी बहुत सी ब्रांड देती है, लेकिन पतंजलि का क्या है, एक जेन्युइन प्रोडक्ट है और सस्ता, सबसे सस्ता और अच्छा पतंजलि का माना जाता है। मैं खुद भी यूज़ करता हूँ। आपको अगर आप खुशी से अपने मन से ले रहे हैं बिना कोई तकलीफ़ के, तो आप दस एम एल सुबह ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ। दस एम एल आपको amla juice लेना है और आप बीस एम एल पानी मिक्स करके गुनगुने पानी में आप ले सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको कोई परेशानी है तो आप सुबह दस एम एल, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह एम एल और रात शाम को पंद्रह एम एल, सुबह पंद्रह एम एल, शाम को पंद्रह एम एल आप दो टाइम ले सकते हो। गुनगुना आप तीस एम एल पानी लो, उसके अंदर पंद्रह एम एल amla juice mix करो और घोल कर उसे पी जाओ। ये खाली पेट, जैसे सुबह में आपका खाली पेट होता है और शाम के छः बजे भी आपका पेट खाली होता है, तभी आप ले सकते हैं। और कितनी मात्रा में लेना है, कब लेना है, मैंने आपको बता दिया है। और कोई भी कन्फ्यूज़न हो, मुझे लगता है मैंने सभी सवाल के जवाब आपको दे दिए इसी वीडियो में, क्योंकि मैंने यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस देखे लेकिन कुछ ना कुछ चीज़ें मिस हो जाती हैं कि कब किस तरीके से लेना है ये नहीं बता पाते। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाने का आ, सोचा। मैंने यूट्यूब पे और भी बहुत सारे वीडियोस ऐसे पड़े हैं, अगर आप नए हो तो अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, आपको सभी जानकारियाँ अपने यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। और अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, आपको उसका जवाब ज़रूर से दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं आपके सभी सवाल के जवाब आपको मिल गए होंगे। तो thank you so much, और वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर से लिखें। Thank you दोस्तों।